नमस्कार प्यारे बच्चों, स्वागत है आपका हमारे चैनल budding teachers guide पर। बच्चों, आज हम आठवीं कक्षा की पाठ्य पुस्तक में संकलित पाठ ग्यारह jab cinema ne bolna seekha के प्रश्न उत्तर पर चर्चा करेंगे। तो आइए पहले देखते हैं इसके कुछ शब्दार्थ। पहला, स्वाक फिल्म, मूक फिल्म के बाद बनी बोलती फिल्म। पटकथा, फिल्म के लिए लिखी जाने वाली कहानी। संवाद, फिल्म में की जाने वाली बातचीत। पार्श्व गायक, पर्दे के पीछे से गाने वाला। डिस्क फॉर्म, डिस्क फॉर्म हो गया रिकॉर्डिंग का एक रूप। किरदार, किरदार हो गया अभिनेता की भूमिका या कोई चरित्र। खिताब, खिताब हो गया सम्मान। तो आइए देखते हैं इसका पहला प्रश्न। जब पहली बोलती फिल्म प्रदर्शित हुई तो उसके पोस्टरों पर कौन से वाक्य छापे गए, उस फिल्म में कितने चेहरे थे, स्पष्ट कीजिए। तो आपने बताना है कि जब पहली फिल्म प्रदर्शित हुई तो उस पोस्टरों पर क्या-क्या लिखा हुआ था। तो उत्तर देखते हैं। जब पहली बोलती फिल्म, फिल्म प्रदर्शित हुई तो उसके पोस्टरों पर लिखा था, वे सभी सजीव हैं, सांस ले रहे हैं, शत प्रतिशत बोल रहे हैं, अठहत्तर मुर्दा इंसान जिंदा हो गए हैं, उनको बोलते बातें करते देखो। ये जो वाक्य हैं ये उस पोस्टर पर लिखे हुए थे जब पहली बोलती फिल्म प्रदर्शित हुई। तो जैसे कि यहाँ पे बताया गया है कि अठहत्तर मुर्दा इंसान जिंदा हो गए हैं, तो इसका मतलब है कि उस फिल्म में अठहत्तर चेहरे थे। तो बच्चों देखते हैं दूसरा प्रश्न। पहला बोलता सिनेमा बनाने के लिए फिल्मकार अर्देशिर एम ईरानी की को प्रेरणा कहाँ से मिली? उन्होंने आलम आरा के लिए आधार कहाँ से लिया? विचार व्यक्त कीजिए। तो बच्चों देखते हैं इसका हम उत्तर देखते हैं इसका इसका उत्तर में आ जाएगा कि पहला बोलता सिनेमा बनाने के लिए फिल्मकार अर्देशिर एम ईरानी को प्रेरणा हॉलीवुड की बोलती फिल्म शो बोर्ड से मिली। उन्होंने आलम आरा फिल्म के लिए आधार पारसी रंगमंच लोकप्रिय नाटक से लिया। पारसी रंगमंच के एक लोकप्रिय नाटक से लिया। जो पारसी रंग रंग रंगमंच रंगमंच थिएटर है उसमें उसमें एक लोकप्रिय नाटक था, वहाँ से उन्होंने ये आधार लिया। तो बच्चों देखते हैं तीसरा प्रश्न। विट्ठल का चयन आलम आरा फिल्म के नायक के रूप रूप में हुआ, लेकिन उन्हें हटाया क्यों गया? विट्ठल ने पुनः नायक होने के लिए क्या किया? विचार प्रकट कीजिए। तो उत्तर में आपने बताना है कि विट्ठल का चयन आलम आरा फिल्म के नायक के रूप में हुआ, लेकिन उन्हें इसलिए हटाया गया क्योंकि उन्हें उर्दू बोलने में मुश्किल होती थी। उन्हें क्यों, विट्ठल को क्यों हटाया गया था? क्योंकि उन्हें उर्दू बोलने में मुश्किल होती थी, तो इसलिए उनको हटा दिया गया। और विट्ठल ने दोबारा नायक बनने के लिए क्या किया? उन्होंने पुनः नायक होने के लिए मुकदमा कर दिया और विट्ठल मुकदमा जीत गए और पुनः आलम आरा में नायक बन गए। तो बच्चों देखते हैं इसका अगला प्रश्न। पहली स्वाक फिल्म के निर्माता निर्देशक अर्देशिर को जब सम्मानित किया गया तब सम्मानकर्ताओं ने उनके लिए क्या कहा था? अर्देशिर ने क्या कहा और इस प्रसंग में लेखक ने क्या टिप्पणी की है, लिखिए। तो आपने बताना है कि जब पहली स्वाक फिल्म बनी थी तो निर्माता जो है निर्देशक अर्देशिर को जब सम्मानित किया गया तो जो सम्मान करने वाले थे उन्होंने क्या कहा था, फिर अर्देशिर ने क्या कहा था और इस प्रसंग ने में लेखक ने क्या कहा है। तो देखते हैं। पहली स्वाक फिल्म के निर्माता निर्देशक अर्देशिर को जब सम्मानित किया गया तब सम्मानकर्ताओं ने उन्हें भारतीय स्वाक का फिल्मों का पिता कहा। तब अर्देशिर ने कहा, मुझे इतना बड़ा सम्मान देने की आवश्यकता नहीं है, मैंने तो देश के लिए अपने हिस्से का जरूरी योगदान दिया है। ये किसने कहा था? अर्देशिर एम ईरानी ने। फिर उसके बाद लेखक ने क्या कहा? लेखक ने ये कहा है, इस प्रसंग में लेखक ने टिप्पणी करते हुए कहा है कि वे बहुत विनम्र व्यक्ति थे। वह सवाक सिनेमा के जनक थे, जिनकी उपलब्धि को भारतीय सिनेमा के जनक फाल्के साहब को भी अपनाना पड़ा, क्योंकि वहां से सिनेमा का एक नया युग शुरू हो गया था। आइए बच्चों देखते हैं अगला प्रश्न। डब फिल्में किसे कहते हैं? कभी कभी डब फिल्मों में अभिनेता के मुंह खोलने और आवाज़ में अंतर आ जाता है, इसका कारण क्या हो सकता है? तो बच्चों आपने उत्तर में लिखना है कि डब फिल्म फिल्में वह होती हैं जो एक भाषा से दूसरी भाषा में रूपांतरित की जाती हैं। आजकल इस प्रकार की फिल्मों को बहुत पसंद किया जा रहा है। कभी कभी डब फिल्मों में अभिनेता के मुंह खोलने और आवाज़ में अंतर आ जाता है। इसके कारण हैं, क्या क्या कारण हो सकते हैं इसके? अभिनय और स्वाक के संयोजन में अंतर, और अभिनय जो अभिनय किया जाता है और जो बोला जाता है उसके जो संयोजन होता है उसमें कमी के कारण ये हो सकता है, या संयोजनकर्ता की कुछ कमियों के कारण हो सकता है, या अन्य तकनीकी कमियों के कारण, मतलब कोई अन्य टेक्निकल प्रॉब्लम हो सकती है जिसके कारण ये उनके मुंह खोलने में और अभिनय में अंतर आ जाता है। तो बच्चों ये थे इसके प्रश्न उत्तर। मुझे आशा है कि आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। तो बच्चों इस वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।